क्या दिल्ली की नई नवेली मुख्यमंत्री Atishi Marlena जाएगी जेल?
एक एग्जाम्पल और देख लो, आतिशी जी अब हार्वर्ड से पढ़ के आ गई, अब इनको भी जेल तो जाना पड़ेगा, ये बता रहा हूं पहले।
तिहाड़ जेल से निकलते ही सत्येन्द्र जैन ने आतिशी की बढ़ाई टेंशन। कौन सा घोटाला Atishi Marlena को खिलाएगा जेल की हवा? दिल्ली के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री और आम आदमी पार्टी के नेता सत्येन्द्र जैन करीब 18 महीने के बाद तिहाड़ जेल से बाहर आ चुके हैं, लेकिन सत्येन्द्र जैन ने तिहाड़ जेल से बाहर आते ही मुख्यमंत्री आतिशी की टेंशन बढ़ा दी है। दरअसल सत्येन्द्र जैन जो दावा कर रहे हैं उससे Atishi Marlena कहीं ना कहीं परेशान हैं, हैरान हैं कि किस तरीके से सत्येन्द्र जैन ने यह दावा कर दिया है कि अब आतिशी का नंबर है, यानी अब आतिशी को भी जेल जाना पड़ेगा। जी हां, ये बड़ा दावा सत्येन्द्र जैन ने जेल से रिहा होने के ठीक बाद किया है, वो भी Atishi Marlena की मौजूदगी में। तो जिस तरीके से लगातार हमने ये देखा है कि आम आदमी पार्टी पर भ्रष्टाचार के कई इल्जाम लगे और उन्हीं इल्जाम के चलते उन्हीं के नेताओं को जेल की हवा खानी पड़ी, फिर चाहे वो स्वास्थ्य मंत्री रहे सत्येन्द्र जैन हो, फिर चाहे वो शिक्षा मंत्री रहे मनीष सिसोदिया हो या फिर संजय सिंह हो, खुद दिल्ली के मुख्यमंत्री रहे Arvind Kejriwal भी शराब घोटाले में जेल की हवा खा चुके हैं। लेकिन अगर किसी पर सबसे ज्यादा अब निगाहें टिकी हैं तो वो है दिल्ली की नई नवेली मुख्यमंत्री Atishi Marlena. सवाल यह है कि क्या सत्येन्द्र जैन जो दावा कर रहे हैं वो वाकई सच है? क्या अगला नंबर आतिशी का ही है? सवाल ये है कि क्या वाकई सत्येन्द्र जैन जो दावा कर रहे हैं वो सच है, और क्या ये सच सत्येन्द्र जैन ने उगल दिया है जिसे आम आदमी पार्टी और Arvind Kejriwal छिपाने की कोशिश कर रहे थे? क्योंकि सत्येन्द्र जैन के इस बयान के बाद अब सियासी सुगबुगाहट काफी तेज हो गई है। जेल से रिहा होने के बाद जिस तरीके से जश्न आम आदमी पार्टी के भीतर देखने को मिला, खुद दिल्ली की मुख्यमंत्री आतिशी जो थी वो सत्येन्द्र जैन को रिसीव करने के लिए तिहाड़ जेल पहुंची और काफी खुश वो नजर आ रही थी, लेकिन चेहरे की हवाइयां उस वक्त उड़ गई जब सत्येन्द्र जैन ने उनके सामने ही सही, मजाकिया अंदाज में ही सही, लेकिन ये कह दिया कि आतिशी जी हार्वर्ड से पढ़कर आ गई हैं, लेकिन उन्हें भी जेल तो जाना ही पड़ेगा। हालांकि वहां पर उस वक्त ठहाके लगे, लेकिन लगातार जो राजनीतिक गलियारों में चर्चा उनके इस बयान को लेकर चल रही है उसमें लगातार ये कहा जा रहा है कि सच सत्येंद्र जैन ने अपनी जुबान से उगल दिया है, क्योंकि जब दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जेल से बाहर आए और उन्होंने आतिशी को मुख्यमंत्री बनाने का फैसला किया, तब लगातार लोग यही सवाल उठा रहे थे कि दरअसल Arvind Kejriwal अब आतिशी को तमाम मंत्रालय, लगभग 14 मंत्रालय उन्हें सौंप दिए हैं, अब दिल्ली के मुख्यमंत्री की कुर्सी सौंप दी है। तो ऐसे में आम आदमी पार्टी के भीतर जितने भी घोटाले हो रहे हैं, अब जाहिर तौर पर आतिशी उन फाइल्स पर साइन करेंगी और आतिशी ही अब घोटालों में फंसेगी, आतिशी ही अब जेल जाएगी। ये लगातार लोगों की प्रतिक्रिया निकलकर सामने आ रही थी। लेकिन इन सब के बीच अब सत्येंद्र जैन ने जो ये बड़ा दावा कर दिया है वो भी आतिशी की मौजूदगी में, अब इसका असर जो है वो आम आदमी पार्टी में क्या होगा ये कहीं ना कहीं देखने वाली बात होगी। और सवाल ये है कि क्या वाकई आतिशी भी मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठकर सिर्फ घोटाले पर घोटाले कर रही हैं, जिस तरीके से ये दावा सत्येंद्र जैन की तरफ से किया गया है। तो सत्येंद्र जैन ने किस तरीके से जो मनी लॉन्ड्रिंग केस में कोर्ट से उन्हें जमानत मिली, उसके बाद दरअसल उन्होंने तमाम बातें कही। उन्होंने कहा कि Arvind Kejriwal आम जनता के लिए काम करते हैं, वो कहा करते थे कि राजनीति की राह कठिन है और इसका परिणाम आपको भुगतना पड़ेगा। उन्होंने हंसते हुए ये भी कहा कि आग का दरिया है और डूब के जाना है, आतिशी जी को भी आपको जेल जाना पड़ेगा।
एक एग्जाम्पल और देख लो, आतिशी जी अब हार्वर्ड से पढ़ के आ गई, अब इनको भी जेल तो जाना पड़ेगा, ये बता रहा हूं पहले। Arvind Kejriwal ने सबसे पहले क्या कहा था बता देता हूं भाई साहब। उन्होंने तब तो हमने मजाक सोचा था, कहते सत्येंद्र देख बात सुन ले, आग का दरिया है, तैर के जाना है, इस दरिया को तैर के पार करना पड़ेगा, आग का दरिया है और जेल जरूर जाना पड़ेगा, ध्यान रखियो। एक किस्सा और बताता हूं छोटा सा आपको। जब 2013 में 21 जुलाई 2013 को मुझे टिकट मिला आम आदमी पार्टी का, भाई साहब दो दिन बाद अरेस्ट कर लिया मुझे। तब भी अरेस्ट किया था, क्यों किया था? अरे तब भी यही कहानी थी। अशोक विहार में एक डॉक्टर साहब रहते थे, उनके घर गया, भाई साहब इलेक्शन लड़ लो, कहते मैं नहीं लड़ता। कहने क्यों? कहते तुझे अरेस्ट कर लिया मुझे भी कर लेंगे। तो मैं ये कह रहा हूं डरना मत, आम आदमी पार्टी को सपोर्ट करने वाले पीछे हटना मत। इस देश के अंदर एक क्रांति है, इस क्रांति को आगे बढ़ानी है। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।
तो कहीं ना कहीं आतिशी के चेहरे की हवाइयां तो सत्येंद्र जैन ने उड़ा दी हैं, क्योंकि लगातार जो राजनीतिक विश्लेषक भी मान रहे थे, जो तमाम सोशल मीडिया पर प्रतिक्रियाएं देखने को मिली जब आतिशी को मुख्यमंत्री की कुर्सी सौंपी गई, तो लोगों की पहली प्रतिक्रिया यही थी कि दरअसल अब Arvind Kejriwal जो है वो मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठना नहीं चाहते हैं, वो चाहते हैं कि अब आतिशी कुर्सी पर बैठे, अब वो फाइल्स पर साइन करे, अब वो जेल जाए। तो ये लगातार लोगों की प्रतिक्रियाएं थी, क्योंकि ये भी देखने को मिला कि किस तरीके से Arvind Kejriwal ने मुख्यमंत्री रहते हुए लगभग 18 मंत्रालय थे जिसका जिम्मा मनीष सिसोदिया को सौंपा हुआ था और नतीजा ये हुआ कि दिल्ली में जो नई आबकारी नीति बनी उसके तहत जो बड़ा शराब घोटाला हुआ उसमें सबसे पहले सिसोदिया पर शिकंजा कसा गया, उसके बाद संजय सिंह और उसके बाद Arvind Kejriwal जेल गए। हालांकि सभी नेता लगभग Arvind Kejriwal हो, संजय सिंह हो, सिसोदिया हो या फिर सत्येन्द्र जैन हो, वो जेल से बाहर आ चुके हैं। चुनाव दिल्ली में करीब है और इन सब के बीच क्या अगला नंबर आतिशी का है? क्या अब जल्द ही आतिशी भी किसी घोटाले में सलाखों के पीछे होंगी? यह कहीं ना कहीं सवाल अब उठने लगा है। और इस तरीके से जो है सत्येन्द्र जैन ने तमाम बातें कही, हम अन्याय के खिलाफ लड़ते रहेंगे, ये सत्य की जीत है, मेरा जेल से बाहर आना, हमने मोहल्ला क्लिनिक बनवाए, हम हॉस्पिटल्स के लिए कार्य कर रहे थे, इसलिए हमें जेल में डाला गया, ये तमाम बातें उन्होंने कही। लेकिन अगर सबसे ज्यादा बयान उनका सुर्खियों में है तो वो है दिल्ली की नई नवेली मुख्यमंत्री आतिशी को लेकर, जिसमें उन्होंने कहा है कि आपको भी जेल जाना पड़ेगा। ये दरअसल बयान जो है इसको लेकर सवाल इसलिए भी उठ रहे हैं क्योंकि जब Arvind Kejriwal जेल में थे और बार-बार ये सवाल उठ रहा था कि अब दिल्ली का मुख्यमंत्री बनेगा कौन। हालांकि उस वक्त सुनीता केजरीवाल भी काफी ज्यादा एक्टिव नजर आई और सवाल उठे कि क्या सुनीता केजरीवाल को ही मुख्यमंत्री की कुर्सी सौंपी जाएगी, लेकिन अचानक से ये फैसला लेना कि आतिशी को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, तो इसको लेकर कहीं ना कहीं लोगों के मन में ये तरह-तरह के सवाल उठे कि Arvind Kejriwal नहीं चाहते हैं कि सुनीता केजरीवाल साइन करे फाइल पर, और वो चाहते हैं कि जो है आतिशी जो है वो मुख्यमंत्री के पद पर बैठे, वो तमाम फाइल्स को पास करे और इस तरीके से घोटाले का इल्जाम अगर आए कल को तो वो जो है आतिशी पर लगे। तो कहीं ना कहीं इस तरीके से लगातार लोगों की प्रतिक्रियाएं देखने को मिली। और अब जब सत्येन्द्र जैन जेल से बाहर आ गए हैं, जब आतिशी काफी खुश नजर आ रही थी, आतिशी ने इसको लेकर ट्वीट भी किया, लेकिन इन सब के बीच सत्येन्द्र जैन ने एक ऐसा दावा कर दिया है जो जाहिर तौर पर आम आदमी पार्टी के भीतर भी फूट की एक बड़ी वजह बन सकता है। लेकिन इसी के साथ सवाल कई हैं कि क्या वो घोटाला कौन सा है जिसमें आतिशी जेल जाएंगी, आखिर क्या घोटालों की फहरिस्त जो है आम आदमी पार्टी के भीतर वो इतनी लंबी है कि आतिशी भी अब जेल की हवा खा सकती हैं? तो इसको लेकर अब तरह तरह के सवाल जो है लोगों के मन में उठ रहे हैं। आप सत्येंद्र जैन के इस बयान को लेकर क्या कहेंगे? आखिर इस बयान के मायने क्या है और क्या आपको लगता है कि वाकई दिल्ली में अभी जो है तिहाड़ जेल जाने का सिलसिला आम आदमी पार्टी के नेताओं का थमा नहीं है, इसके बाद भी ये सिलसिला जो है जारी रहेगा? क्या वाकई आतिशी भी तिहाड़ जेल की हवा खाएगी? इस पर अपनी राय जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।